एक बार फिर से आप सबका खैर मकदम है, स्वागत है मेरे इस चैनल Kanoon Ki Dastak में, जिसका बुनियादी मकसद है कि आप तक अहम और ज़रूरी कानूनी जानकारी पहुंचाई जाए। आज की इस वीडियो सेशन में हम एक अहम टॉपिक को डिस्कस करने जा रहे हैं which is related to the abetment of suicide. Video को बिना स्किप किए एंड तक देखिएगा। तो सबसे पहले हमें समझना होगा कि abetment to suicide का मतलब क्या होता है। What does abetment to suicide mean? Abetment to suicide को section 306 of the Indian Penal Code में डिफाइन किया गया है और जब हम इस सेक्शन को पढ़ते हैं, it reads that if a person commits suicide, whoever abets shall be punished with simple imprisonment which may extend to up to 10 years and fine. यानी कि अगर कोई शख्स suicide करता है और इस suicide करने में किसी दूसरे शख्स की का इन्वॉल्वमेंट है, हेल्प है, तो इस शख्स के खिलाफ ये जो हेल्प कर रहा है, मदद कर रहा है, असिस्ट कर रहा है, इसके खिलाफ 306 की कार्रवाई हो सकती है, जिसमें इसको 10 साल तक की सजा मिल सकती है, अलावा इसको जुर्माना भी लगाया जा सकता है। अब इस सेक्शन को पढ़ने के बाद, सुनने के बाद हमारे जहन में बहुत सारे सवाल खड़े उठते हैं, हालात पैदा होते हैं और जस्ट लाइक abetment किस प्रकार की होनी चाहिए, इंटेंशन किस प्रकार की होनी चाहिए, हालात किस किस्म के होने चाहिए, तो बहुत सारे सवालात हमारे जहन में खड़े उठते हैं। और इन्हीं सवालों में से आज के इस वीडियो सेशन में हमने एक सवाल चुना है और ये वो सवाल है कि क्या कर्जे पर लिया हुआ पैसा और इस कर्जे पे लिए हुए पैसे को इसकी इनकारी की बुनियाद पे 306 की कार्रवाई बनती है या नहीं। सिंपल वर्ड्स में मैं कहूं कि अगर हम किसी शख्स से कर्जे पर पैसा लेते हैं और जब इस पैसे को रिटर्न करने का टाइम आता है and we fail to return, हम रिटर्न नहीं कर पाते हैं, whatever will be the circumstances, हालात कैसे हों, हम फेल, हम जो है रिटर्न करने में फेल हो जाते हैं, तो क्या और उस निस्बत में जो पैसा कर्ज पे दे, दे रहा है वो suicide कर रहा है, तो क्या इन हालात में हमारे खिलाफ 306 की कार्रवाई बनती है या नहीं। इसको मजीद जानने के लिए मैं एक केस का रेफरेंस दूंगा, एक जजमेंट का रेफरेंस जो कि हाल ही में High Court of Jammu and Kashmir and Ladakh के जरिए मंजर आम पे आई हुई है। केस का टाइटल है Gauri Devi versus State of Jammu and Kashmir. इस केस के दो इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स हैं। It has two important character. One is there is a mother in law Gauri Devi and second son in law. एक सास है और एक दामाद है। दो इंपॉर्टेंट कैरेक्टर इस केस में है। तो होता क्या है बेसिकली, जो मदर इन लॉ है Gauri Devi, वो अपने सन इन लॉ से, दामाद से सम सेवेंटी टू एटी थाउजेंड उधार पैसे लेती है, कर्जे पर लेती है। और यही पैसा ये जो सन इन लॉ है इसने किसी तीसरे शख्स से कर्जे पर लिया है। अब बात यहां पे रिटर्न करने की आती है।
तो सन इन लॉ ने यानी दामाद ने Gauri Devi से पैसा रिटर्न करने के लिए कहा। एंड she refused, उसने पैसा रिटर्न करने से इनकार कर, कर, कर दिया। Whatever will be the circumstances, we are not aware about that. तो अब यहाँ से जिस इस, इस सन इन लॉ ने तीसरे शख्स से कर्जे पर पैसा लिया हुआ था, वहाँ से इसको कंटिन्यूसली प्रेशराइज किया जा रहा था पेमेंट रिटर्न करने के लिए, और यहाँ से इसको इनकारी मिल गई। Then ultimately he committed suicide. उसने suicide कर ली, आत्महत्या कर ली। और उसके फौरी तौर बाद मदर इन लॉ यानी Gauri Devi के खिलाफ 306 की कार्रवाई हुई। She was booked under section 306 of the RPC, Ranbir Penal Code. Because the case was registered before abrogation of Article 370, that's why we use RPC. तो उसके बाद she was booked under section 306. तो उसके बाद जो है इस Gauri Devi ने, मदर इन लॉ ने हाई कोर्ट में पिटीशन फाइल की। हाई कोर्ट में पिटीशन फाइल करने के बाद ऑनरेबल कोर्ट ने दोनों आर्गुमेंट्स, दोनों वकीलों के आर्गुमेंट्स सुने और केस को एनालाइज करने के बाद हाई कोर्ट ने कहा कि mere refusal to repay borrowed money is not abetment to suicide under section 306 of the RPC. यानी महज कर्जे पे लिया हुआ पैसा और इस पैसे को रिटर्न करने में फेल होना, जिसकी निस्बत कर्जदार शख्स suicide करे, तो इन हालात में 306 की कार्रवाई नहीं की जा सकती है और ना ही बनती है। The judgment was pronounced by the single bench of Justice Rajneesh Oswal, judge of the High Court of Jammu and Kashmir. Then accordingly FIR was quashed, FIR को quash किया गया, बर्खास्त किया गया, and the whole proceeding was quashed. अलावा इसमें कोर्ट ने कहा कि जो 306 में abetment का जिक्र किया गया है, ये abetment किस प्रकार की होनी चाहिए, this is very important to know. ये abetment ये जो है, दिस शुड बी लाइक कि जो suicide कर रहा है उसके पास कोई और दूसरा ऑप्शन ही ना बचे suicide करने के अलावा। तो अगर ये उस प्रकार की है देन अकॉर्डिंगली 306 की कार्रवाई की जा सकती है, इसमें पर्चा लगाया जा सकता है।